राधे राधे, कुंज बिहारी, श्री हरदास। आज की वीडियो में मैं आप सभी को चरण दर्शन यानी अक्षय तृतीया महोत्सव की संपूर्ण जानकारी दूंगा। Shri Bankey Bihari Ji मंदिर में अक्षय तीज कब मनाई जाएगी, किस दिन बांके बिहारी जी महाराज अपने भक्तों को चरणों के पावन दर्शन देंगे, साथ ही अक्षय तृतीया पर क्या-क्या होता है और आप अपने घर में किस प्रकार अक्षय तीज महोत्सव बना सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि अक्षय तृतीया कब है। Shri Bankey Bihari Ji मंदिर के व्रतोत्सव निर्णय के अनुसार 2023 में अक्षय तीज महोत्सव यानी बांके बिहारी जी महाराज के चरण दर्शन 23 अप्रैल रविवार के दिन होंगे। Shri Bankey Bihari Ji महाराज सुबह तो भक्तों को अपने पावन चरणों के दर्शन देंगे। भक्तों के प्राण प्यारे प्यारे के श्री चरण है। भक्तों को अपने प्राणों से ज्यादा तो प्रिय Shri Bankey Bihari Ji महाराज के श्री चरण है। और शाम को बांके बिहारी जी महाराज सर्वांग दर्शन देते हैं। और Shri Bankey Bihari Ji महाराज के श्री चरणों में चंदन के गोले भी रखे जाते हैं। इसके साथ साथ चंदन का लेपन भी बांके बिहारी जी महाराज के श्री अंगों पर किया जाता है, क्योंकि ग्रीष्म ऋतु अक्षय तृतीया से आरंभ हो जाती है और Shri Bankey Bihari Ji महाराज को शीतलता प्रदान करने के लिए चंदन का लेपन किया जाता है। इसके अलावा बांके बिहारी जी महाराज को सत्तू के लड्डू का भोग लगाया जाता है, ठंडाई का भोग लगाया जाता है। और जैसा कि अक्षय तृतीया नाम है, अक्षय जो कभी क्षय नहीं होता हो, इसका मतलब आज के दिन जो भी सत्कर्म, दान कर्म, पुण्य कर्म हम करते हैं वो ना तो इस लोक में कभी मिटते हैं, कभी क्षय होते हैं, ना ही कभी परलोक में भी क्षय होते हैं। वो जन्म जन्मांतर तक उसके पुण्य हमारे साथ ही रहते हैं। इसलिए कहते हैं अक्षय तीज को ज़्यादा से ज़्यादा सत्कर्म करने चाहिए, पुण्य कर्म करने चाहिए। और Shri Bankey Bihari Ji महाराज के श्री चरणों की कृपा हम पर बरसती रहे, ऐसी ही प्रार्थना हमको करनी चाहिए, क्योंकि Shri Bankey Bihari Ji महाराज तो हमारे हृदय में विराजमान रहे और हम बांके बिहारी जी महाराज के श्री चरणों में सेवा करते रहें। हमारा हृदय सदैव बांके बिहारी जी के श्री चरणों की सेवा में संलग्न रहे, ऐसी हमारी प्रार्थना है। आप सब भी अपने घर में लड्डू गोपाल जी को चंदन का लेपन करें, ठंडाई का भोग लगाएं, घर में सत्तू के लड्डू का भोग बनाएं और साथ ही उसके अलावा छोटे छोटे चंदन की गोली आप लड्डू गोपाल जी के भी श्री चरणों में रख सकते हैं। साथ ही यदि आपके घर में श्री राधा कृष्ण युगल जोड़ी विराजमान है तो उनके भी ऐसे ही आप सेवा करें और Shri Bankey Bihari Ji महाराज की कृपा से खूब दान कर्म करें, खूब पुण्य कर्म करें, खूब सत्कर्म करें। इस अवसर पर घड़े का दान, सुराही का दान, मीठे जल का दान, शरबत, ठंडाई, पंखा आदि आप अपने आसपास जरूरतमंदों को जरूर दान करें। Shri Bankey Bihari Ji महाराज की असीम अनुकंपा सदैव आप पर बरसती रहे, ऐसी प्रार्थना बांके बिहारी जी महाराज के श्री चरणों में मैं आप सभी की तरफ से करता हूं। और तो और बांके बिहारी जी महाराज के चरण दर्शन करने से चार धाम यात्रा का भी फल मिलता है। श्री क्योंकि चारों धाम कहीं और नहीं है, केवल और केवल बांके बिहारी जी महाराज के श्री चरणों में ही है। इस पूरी सृष्टि का सार बांके बिहारी जी महाराज के श्री चरणों में है। और एक बात और मैं आपको बताऊं, जिस प्रकार ये भूमंडल गोल होता है तो उस भूमंडल के ही रूप में चंदन के गोले रख दिए जाते हैं ठाकुर जी के श्री चरणों में कि हे बांके बिहारी जी महाराज, आप पूरी धरा पर अपनी कृपा बरसाए रखें, सब आपकी शरण में है। एक बार बांके बिहारी जी महाराज का जयकारा जरूर लगाएं। श्री कुंज बिहारी, श्री हरदास। और इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अन्य भक्त भी Shri Bankey Bihari Ji महाराज की कृपा का और अक्षय तृतीया पर चरण दर्शन का, सेवा का मानसिक रूप से ही सही, वो भी उनको भी पुण्य लाभ हो। श्री कुंज बिहारी, श्री हरदास।